अब हम एक और कोशिकांग की बात करते हैं, गोल्जी बॉडी की करते हैं, गोल्जी काय जिसको कहते हैं। इसको जो है 1898 में कैमिलो गोल्जी ने इसकी खोज की थी। ये भी जो है कई सारी झिल्लियों से बना होता है और थैलीनुमा ये संरचना है। छोटी आ, कुछ इसमें द्रव भरी भी थैलियाँ होती हैं। इसमें जो राइबोसोम्स पर बने प्रोटीन व अन्य जो है पदार्थ गोल्जी बॉडी में पहुंचाए जाते हैं। जैसे ईआर में बना था, ईआर में राइबोसोम था, राइबोसोम में क्या बनेगा, प्रोटीन बनेगा, और एसईआर में यानी स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में वसा बनेगा। तो प्रोटीन और जो वसा या और जो पदार्थ बन रहे हैं वो कहाँ पहुँचाए जा रहे हैं, गोल्जी बॉडी में पहुँचाए जा रहे हैं। तो गोल्जी बॉडी से कहीं और जाने से पहले यानी अन्य अंगों तक भी पहुँचाए जाएंगे। तो पहले जो है गोल्जी बॉडी क्या करता है, ये पैकेजिंग का काम करता है। तो इसका मेन जो काम है वो पैकेजिंग का करना है। और प्रोटीन तथा अन्य पदार्थ जो हैं थैलीनुमा संरचनाओं में ये पैक किए जाते हैं और फिर ये अन्य अंगों तक पहुंचाए जाते हैं। और फिर अब हम इसकी संख्या की बात करते हैं तो इसकी जो है संख्या वो अलग-अलग कोशिकाओं में अलग-अलग हो सकती है। लेकिन जहाँ पदार्थ जहाँ स्रवित होते हैं, ज़्यादा स्रवित करने वाले पदार्थ की जो ऐसी कोशिकाएं हैं उसमें जो है इसकी संख्या वो ज़्यादा होती है। अब हम एक और कोशिकांग लाइसोसोम्स की बात करते हैं और इससे संबंधित एक क्वेश्चन भी आता है कि लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली कहा जाता है, क्यों?
कोशिकाओं में कुछ ऐसे पदार्थ पाए जाते हैं जो पूरी कोशिका के लगभग सारे पदार्थों को नष्ट करने की क्षमता रखते हैं। प्रश्न यह है कि फिर ये पदार्थ उस कोशिका को नष्ट क्यों नहीं करते? यह पहेली तब सुलझी जब लाइसोसोम की खोज हुई। यह स्पष्ट हुआ कि ऐसे सारे विनाशकारी पदार्थ लाइसोसोम नामक थैलियों में भरे होते हैं और साधारण परिस्थिति में कोशिका के शेष पदार्थों के संपर्क में नहीं आते। अब आप समझ ही गए होंगे कि जैसे ही कोशिका में हानिकारक पदार्थ बनते हैं, लाइसोसोम उसे प्रायः नष्ट कर देते हैं। कभी-कभी विशिष्ट परिस्थितियों में लाइसोसोम फट जाते हैं और उनमें भरे एंजाइम पूरे कोशिका को पचा डालते हैं। इसलिए लाइसोसोम को सुसाइडल बैग या आत्मघाती झोला भी कहते हैं।
तो इसको हम समझने का प्रयास करते हैं कि दरअसल लाइसोसोम जो है वो छोटे-छोटे, ये आप जैसे देख रहे हो छोटी-छोटी गोलनुमा संरचनाएं हैं, इसमें जो है पाचक एंजाइम भरे रहते हैं। लगभग 24 प्रकार के इसमें एंजाइम रहते हैं। अब इनका काम क्या है एंजाइम का? पाचन का। तो जो कोशिकीय पदार्थ होते हैं उनका पाचन का काम करते हैं। अब कभी-कभी क्या होता है कि क्षतिग्रस्त हो जाती है कोशिका या फिर अ, कोई ऐसे विशेष परिस्थितियां आ जाती हैं तो ये लाइसोसोम जो है वो फट जाते हैं। अब लाइसोसोम में क्या है, कोशिका, कोशिकीय पदार्थ के पाचन करने वाले एंजाइम्स हैं, लेकिन वो ही बाहर आ गए तो क्या होगा, वो पूरी कोशिका को ही ख़त्म कर डालते हैं, उसको पचा डालते हैं और इस तरीके से वो कोशिका जो है वो मृत हो जाती है। तो इसलिए इसको क्या कहते हैं, सुसाइडल बैग कहते हैं, यानी आत्महत्या की थैली कहते हैं। और ये लाइसोसोम जो है, जैसे कोशिकीय पदार्थों का पाचन तो करते ही हैं, लेकिन हम जानते हैं कि हम आ, हमारे अंदर जो है बहुत सारे वातावरण में ऐसे जर्म्स हैं, बैक्टीरिया हैं, वो एंटर करते रहते हैं। तो लाइसोसोम का काम क्या रहता है, ये जो बैक्टीरिया अंदर प्रवेश कर रहे हैं, आप ये देख रहे हो जैसे, तो वो उसको भी खाने का काम करते हैं, यानी उसको डिस्ट्रॉय करते हैं, जिसको फेगोसाइटोसिस प्रोसेस कहते हैं। तो इसमें जो है लाइसोसोम जो है इम्पॉर्टेंट उसका रोल रहता है। एक तो वो जर्म्स जो बाहर फॉरेन मटेरियल आ रहे हैं उसको ख़त्म करता है, और फिर मुख्य बात जो है ये पाचन का काम करता है। तो इस तरीके से ये कोशिका के बाहर जो आ रहा है वो पदार्थ उसको भी ख़त्म करता है, और यदि कोई बाहरी मटेरियल आ गया, फॉरेन मटेरियल आ गया, तो उसको भी ख़त्म करता है। अब हम एक और कोशिकांग वैक्यूल की बात करते हैं, यानी रिक्तिका की बात करते हैं। तो हमने जब पादप कोशिका और जंतु कोशिका में अंतर जब देख रहे थे, तब हमने देखा था कि पादप कोशिका में ये जो वैक्यूल है वो कैसे रहती है, बड़ी साइज़ की रहती है, और जंतु कोशिका में ये बहुत छोटी-छोटी रहती हैं। तो असल में ये जो वैक्यूल्स हैं या रिक्तिकाएँ हैं, एक अर्धपारगम्य झिल्ली से घिरी रहती हैं, जिसको हम टोनोप्लास्ट कहते हैं, और इसके अंदर जो एक द्रव्य भरा रहता है, सेलसेप जिसको कहते हैं, और इस द्रव्य में जो लिक्विड पदार्थ है इसमें क्या-क्या रहेगा, इसमें पानी रहेगा, लवण रहेगा, अमीनो एसिड रहेगा, कार्बोहाइड्रेट्स रहेंगे, कुछ उत्सर्जी पदार्थ भी रहते हैं। इसके बाद हम जो बात करते हैं इसके कार्य की करते हैं, ये भोजन के पाचन और उत्सर्जन कार्य से संबंधित रहता है और ये पदार्थों के संग्रहण का भी कार्य करता है। तो अभी तक हमने जितनी भी बात की है ये सब हमने एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम के अंतर्गत आने वाले कोशिकांगों की बात की। हमने जैसे पहले देखा प्लाज्मा झिल्ली थी, यानी प्लाज्मा मेम्ब्रेन, सेल वॉल की बात की, हमने लाइसोसोम की बात की, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की बात की, केंद्रक झिल्ली की बात की। तो इस तरीके से ये जो झिल्ली से बना जो सिस्टम है एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम है। अब इसमें कार्य किस तरीके से होगा सुचारू रूप से, इसको हम एक उदाहरण से समझते हैं। जैसे कि सबसे पहले जो हम बात कर रहे हैं कि प्रोटीन बना, तो प्रोटीन कहाँ पर बनेगा? राइबोसोम में बनेगा। तो राइबोसोम पहले कहाँ जुड़ेगा? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से जुड़ेगा। जो ये केंद्र के पास आप देख रहे हो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, हमने इसकी पहले भी बात की थी कि आर ई आर यानी रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिसमें राइबोसोम्स जुड़े रहते हैं। तो राइबोसोम्स में सबसे पहले क्या बना? प्रोटीन बना। अब ये प्रोटीन जब बन गया तो ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की जो गुहा है, अंदर की जो कैविटी है, उसमें ये आ, अंदर की तरफ आ जाता है, अंदर में प्रवेश कर लेते हैं। अब यहाँ पर जो ये बने पदार्थ हैं छोटी-छोटी थैलियों में भरे जाते हैं और ये कहाँ पहुँचाए जाएंगे? गोल्जी बॉडी तक पहुँचाए जाएंगे। अब गोल्जी बॉडी में भी ये जो प्रोटीन और कुछ अन्य पदार्थ जो हैं ये भी थैलियों में भरे जाते हैं। यहाँ पैकेजिंग का काम किया जाता है। हमने पहले भी बताया था कि गोल्जी बॉडी जो है उसका मुख्य काम क्या है? पैकेजिंग का। जैसे आप देखते हैं कि कोई किसी को हमें गिफ्ट देना रहता है, कोई बहुत ही कॉस्टली या ग्लास का जैसे गिफ्ट है, तो उसको किस वेल तरीके से वो आ, मतलब पैकेज पैकेजिंग की जाती है ताकि वो टूटे ना, है ना, बहुत अच्छे तरीके से। इस तरीके से यहाँ जो है इस तरीके से पैकेजिंग की जाती है। यहाँ टूटने का मामला नहीं है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन और अन्य पदार्थों को भरा जाता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन या जो थैलियों के रूप में वो अन्य जगह तक पहुँचाए जाएँ। तो अब ये जब थैलियाँ बन जाती हैं तो अन्य जगहों तक पहुँचाई जाती हैं। कहाँ पर? जहाँ पर इसकी ज़रूरत है। जैसे प्लाज्मा झिल्ली है, केंद्रक झिल्ली है, जहाँ पर झिल्लियाँ बनने का काम हो रहा है या फिर इनके मरम्मत का काम हो रहा है। क्योंकि हम जानते हैं कि जो भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, जिसमें जो कोशिकांग के चारों ओर की जो झिल्ली है वो कोशिका झिल्ली ही रहती है और वो किससे बनी होती है? प्रोटीन से बनी होती है और वसा से बनी होती है। तो ये प्रोटीन जो है इस माध्यम से वहाँ तक पहुँचाया जाता है जहाँ ये बनने का काम होता है या फिर मरम्मत का काम होता है। तो इस तरीके से हमने इसका कार्य को देखा। अब जो है ये किस तरीके से ये सहायता करती है, तो जहाँ मरम्मत भी हो रहा है और जहाँ ये झिल्लियाँ बन भी रही हैं। तो बच्चों, अभी तक हमने एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम यानी अंतःझिल्ली तंत्र से बने कोशिकांगों की बात की थी। अब हम ऐसे कोशिकांगों की बात करेंगे जो अंतः सहजीविता से बने हों। वे जो हैं माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड यानी लवक हैं, ये ऐसे दो कोशिकांग हैं जो अंतः सहजीविता से बने हैं। अब सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि सहजीविता क्या है। तो सहजीविता का जो मतलब है, जिसको सिम्बायोसिस कहते हैं, कि दो कोई भी जीव आपस में आ, किसी पारस्परिक लाभ के लिए जो है वो एक दूसरे से संबंध बनाते हैं वो आंतरिक संबंध होता है और एक दूसरे पर ये निर्भर रहते हैं, तो उसको हम कहते हैं सिम्बायोसिस या सहजीविता। तो ये सहजीविता जो है एक दूसरे पर जो निर्भरता की जो हम बात कर रहे हैं, वो चाहे तो दो पौधों के बीच या दो प्राणियों के बीच या एक पौधे और एक प्राणी जो है मिलकर ये बना सकते हैं। तो जैसे हमने आपको याद होगा जो पहला अध्याय है उसमें हमने लाइकेन की बात की थी। लाइकेन जो है एक तरह का सहजीविता से बने जीव हैं जो एक कवक और एक शैवाल दो जीवों से मिलकर वो बना रहता है। वो आपस में क्यों एक दूसरे के साथ रहते हैं? क्योंकि दोनों को इसमें किसी न किसी तरह से लाभ होता है। ऐसे ही एक राइजोबियम बैक्टीरिया है जिसके बारे में भी आप जानते हैं। वो राइजोबियम बैक्टीरिया जो है वो जो फलीदार पौधे होते हैं यानी दालें वाले जो पौधे होते हैं उनकी जड़ों में ये जो है नोड्यूल्स यानी गांठों के रूप में रहते हैं। अब इनका फ़ायदा क्या होता है कि बैक्टीरिया को वहाँ पर जगह मिल जाती है रहने के लिए, जैसे हम इसमें देख रहे हैं। और पौधे को क्या मिलता है, पौधे जो फलीदार पौधे होते हैं उसमें नाइट्रोजन जो है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में लगता है, तो वो एटमॉस्फेयर की जो नाइट्रोजन है वो सीधे जो है वो नहीं ले पाते हैं, उसके वो यौगिकों के रूप में लेते हैं। तो एटमॉस्फेयर की जो नाइट्रोजन है वो जो है जड़ों के पास नीचे जाती है और वहाँ पर जो राइजोबियम बैक्टीरिया जैसे नोड्यूल में आप देख रहे हो, ये जो बैक्टीरिया हैं वो उस जो फ्री नाइट्रोजन है उसको वो कंपाउंड्स में कन्वर्ट करते हैं और ये पौधे जो हैं रूट के ज़रिए जो कंपाउंड्स हैं वो फिर पौधों तक पहुंचते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि पौधों को क्या मिल गया, वो नाइट्रोजन उसके कंपाउंड्स मिल गए, और बैक्टीरिया को क्या मिला, वो उसका रहने की जगह मिल गई। तो इसी तरह से ये सहजीविता जो है दो जीवों के बीच पारस्परिक संबंध होता है और ये किसी न किसी लाभ के लिए होता है। तो अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं अंतः सहजीविता की। तो यहाँ भी ऐसा ही हुआ है कि माइटोकॉन्ड्रिया और ये प्लास्टिड यानी लवक जैसे ये कोशिकांग अभी हम कह रहे हैं, यानी कोशिका के अंग हैं, लेकिन बहुत बहुत साल पहले की बात करें तो ये एक स्वतंत्र जीव के रूप में रहे होंगे, लेकिन ऐसी कुछ परिस्थितियाँ बनी होंगी कि ये जो माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड जैसे जो कोशिकांग हैं इनको यहाँ जो दूसरी कोशिका है, यानी पहले प्रोकैरियोटिक कोशिका बनी थी तो प्रोकैरियोटिक कोशिका में तो होते नहीं हैं, और बाद में ये यूकैरियोटिक कोशिका में आप जानते हो कि यूकैरियोटिक कोशिका में ये कोशिकांग पाए जाते हैं। तो एनर्जी का ये सोर्स है, प्लास्टिक जैसे जो भोजन बनाता है, और माइटोकॉन्ड्रिया क्या है, ये ऊर्जा का स्रोत है, ऊर्जा का घर है।
तो चूंकि ऊर्जा की ज़रूरत पड़ी होगी जीवों को, तो उसी लिए क्या हुआ होगा कि ये प्लास्टिड एंड जो माइटोकॉन्ड्रिया है इनके आपस में संबंध बन गए होंगे, ये उसमें एंटर कर गए होंगे और दोनों जो है फिर अंतः सहजीविता के रूप में रह रहे होंगे, जिसमें दोनों का लाभ हो रहा होगा। तो प्राचीन काल में ऐसा हुआ, लेकिन अभी क्या हुआ, वो एक कोशिकांग का हिस्सा, मतलब एक कोशिका का हिस्सा बन गए। तो ऐसे हम अभी माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड की बात करें तो सबसे पहले माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो आ, उसका शेप साइज़ की बात करें तो गोल हो सकता है, छड़नुमा हो सकता है, शाखित हो सकता है। और यदि हम इसके संख्या की बात करें, हमने जैसे पहले भी बात की थी कि किसी भी कोशिका के कोशिकांग जो हैं वो उसके वहाँ की ज़रूरत के हिसाब से ही उसकी संख्या में पाए जा सकते हैं, या फिर वो प्रेजेंट हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। तो माइटोकॉन्ड्रिया जैसे हम इसको power house of the cell कह रहे हैं, यानी ऊर्जा घर है, क्योंकि ये श्वसन प्रक्रिया से संबंधित होता है। ये आप उच्च कक्षाओं में पढ़ेंगे कि कैसे श्वसन प्रक्रिया में जो है माइटोकॉन्ड्रिया की भूमिका रहती है और उसमें श्वसन प्रक्रिया के दौरान जो है वो ऊर्जा बनती है, जिसको हम एटीपी कहते हैं। एटीपी यानी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट कहते हैं। और एटीपी के रूप में जो है माइटोकॉन्ड्रिया में ऊर्जा जो है वो संचित रहती है, जिसको एटीपी को हम ऊर्जा मुद्रा भी कहते हैं, एनर्जी करेंसी भी कहते हैं। चूँकि ये ऊर्जा का स्रोत है, तो अब मान के चलिए कि जिन कोशिकाओं में, मतलब जो ऐसे अंग हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा ऊर्जा की ज़रूरत है, तो वहाँ पर इनकी संख्या निश्चित रूप से ज़्यादा होगी। तो इनकी संख्या जो है वो 100 से लेकर 1000 तक हो सकती है। तो इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं कि स्तनधारी की जो लिवर सेल्स होती हैं, यानी यकृत कोशिकाएं होती हैं, उसमें यदि वो जो पूरी कोशिकाएं हैं उसके यदि माइटोकॉन्ड्रिया को मिला दिया जाए तो वो कोशिका का 10 से 20 प्रतिशत भाग जो है वो घेर लेता है, माने इतनी ज़्यादा माइटोकॉन्ड्रिया जो है उस कोशिका में पाई जाती है। अब चूंकि हमने ये बात की कि ये श्वसन क्रिया में महत्वपूर्ण है और ऊर्जा का ये स्रोत है, तो इससे संबंधित आपको क्वेश्चन भी आते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया के काम क्या है, उसकी संरचना क्या है। और महत्वपूर्ण बात जो है, एक और भी क्वेश्चन आता है कि माइटोकॉन्ड्रिया में उसका अपना डीएनए होता है। डीएनए जो है वो एक जेनेटिक पदार्थ है, यानी हमने बात क्या की थी कि केंद्रक होता है कोशिका का, कोशिका के केंद्रक में डीएनए यानी जेनेटिक पदार्थ यानी अनुवांशिक पदार्थ होता है। अब माइटोकॉन्ड्रिया में भी डीएनए है, जिसको माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए कहते हैं, और चूंकि इसमें भी डीएनए है तो इसका जो डीएनए है यानी ये गुण जो है वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को ट्रांसफ़र होते हैं। तो माइटोकॉन्ड्रिया का खुद का अपना डीएनए होने के कारण ये माइटोकॉन्ड्रिया उसी से ही वो जो है वो बनती है, क्योंकि डीएनए मतलब अनुवांशिक इकाई हम किसको कहेंगे? जो कॉपी होती है, जो अपनी कॉपी बना सकता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया में भी क्योंकि डीएनए है तो ये अपनी कॉपी बनाता है और ये गुण जो है वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को वो ट्रांसफ़र होते हैं। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्टिव में भी आ सकता है कि केंद्रक के अलावा डीएनए और किसमें पाया जाता है, तो एक माइटोकॉन्ड्रिया है और दूसरा है प्लास्टिड।
क्या आप जानते हैं माइटोकॉन्ड्रिया एवं अंतःप्रद्रव्यी जालिका में गत्यात्मक संबंध है। इस संबंध के बारे में हम तब जान पाए जब अंतःप्रद्रव्यी जालिका द्वारा माइटोकॉन्ड्रिया को विभाजित करने के लिए उत्तेजित करते देखा गया। अंतःप्रद्रव्यी जालिका की नलिका के फंदे से माइटोकॉन्ड्रिया दो भागों में विभाजित होते देखे गए हैं। प्रत्येक भाग स्वतंत्र माइटोकॉन्ड्रिया के रूप में कार्य करने में सक्षम रहा। किसी भी कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया का ज़्यादा संख्या में होना क्यों ज़रूरी है?
तो बच्चों अब हम दूसरा अंतःजीवित सहजीविता से बना अंग प्लास्टिड यानी लवक की बात करते हैं। तो ये लवक जो है वो दो प्रकार का होता है, एक रंगहीन होता है और दूसरा रंगीन होता है। तो रंगहीन जिसको हम ल्यूकोप्लास्ट कहते हैं, इसके कई एग्जाम्पल्स हम अपने आसपास देखते हैं, उसको खाने में भी हम उपयोग में लाते हैं। जैसे मक्के का बीज है, आलू है, मूली है, अब देख रहे हो ये कलरलेस है, रंगहीन है। तो इसमें जो लवक पाया जाएगा वो कैसा होगा? रंगहीन होगा, यानी इसमें ल्यूकोप्लास्ट पाया जाएगा। तो इससे भी संबंधित क्वेश्चन आता है कि रंगहीन लवक के नाम लिखिए, या फिर दूसरा इसका जो प्रकार है रंगीन लवक के एग्जाम्पल्स यानी उदाहरण कौन-कौन से हैं। तो ये जो है परीक्षा की दृष्टि से इनको हमें याद करना चाहिए। तो दूसरा प्रकार जैसे हम देख रहे हैं कि रंगीन है, और जैसे पहले हमने रंगीन की बात की थी उसमें जो है स्टार्च होता है। आप जानते हो आलू में स्टार्च होता है। स्टार्च क्या है? एक तरह का कार्बोहाइड्रेट है। तो स्टार्च जो है वो भोजन के रूप में संचित रहता है। अब दूसरा प्रकार रंग, रंगीन लवक की बात करते हैं। तो रंगीन लवक में सबसे पहले हम ज़्यादा जो है वो हरे रंग के देखते हैं, और ये इनमें जो रंग पाया जा रहा है वो किसके कारण है? कोई एक वर्णक उपस्थित होता है या पिगमेंट होता है। जैसे आप पत्तियों में देखते हैं, पत्तियों का रंग कैसा होता है? हरा रंग होता है। तो हरा रंग क्यों है? वो क्लोरोप्लास्ट के कारण है, यानी हरित लवक के कारण है। और हरित लवक में एक पिगमेंट होता है जिसको कहते हैं क्लोरोफिल, उसकी उपस्थिति के कारण उसका रंग क्या होता है? हरा होता है। इसके अलावा ये जो क्लोरोप्लास्ट है तो इसकी संरचना में जो है वो विभिन्नता मिलती है। जैसे वो हम कुछ एग्जाम्पल्स को देख लेते हैं। ये हर कप शेप्ड है, तो कप शेप्ड यानी कप के अनुसार जो आकृति है वो क्लेमाइडोमोनास में पाया जाता है। फिर दूसरा देखते हैं स्पाइरल है, रिबन लाइक जिसको बोलते हैं, ये स्पाइरोगायरा में होता है। स्पिंडल शेप देखें तो ये एंथोसिरस में होता है, और यदि स्टार शेप देखें तो जाइगोनीमा में होता है, और रेटिकुलेट जो है यानी जालिकावत तो वो उडोगोनियम में पाया जाता है। और यदि हायर प्लांट्स की बात करते हैं, हायर प्लांट्स किसको बोलते हैं, जो बड़े-बड़े पौधे रहते हैं, उनमें जो ये है वो डिस्क नुमा शेप का रहता है। जैसे ये आप पिक्चर देख रहे हो डिस्क नुमा, ये थैली नुमा, इसके दो मेम्ब्रेन होती है, डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होता है, इसमें थैलेकाइड्स होते हैं, वो इसकी इकाइयाँ हैं जहाँ पर जो है महत्वपूर्ण प्रक्रिया प्रकाश संश्लेषण के जो है वो संपन्न होती है।
क्या आप जानते हैं क्लोरोप्लास्ट का व्यास किसी माइटोकॉन्ड्रिया से लगभग दुगना होता है। क्लोरोप्लास्ट दोहरी झिल्ली से घिरे होते हैं। दोनों झिल्ली के अलावा एक और झिल्ली पाई जाती है, जिसे थैली जैसी संरचना संगठित होती है, जिसे थाइलेकॉइड कहते हैं। थाइलेकॉइड सिक्कों के चट्टानों की भांति ढेर के रूप में मिलते हैं, जिन्हें ग्रेना कहते हैं। झिल्लियों के बीच भरे पदार्थ को स्ट्रोमा कहते हैं। पादप कोशिकाओं में क्लोरोप्लास्ट की उपस्थिति से प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपन्न होती है। क्लोरोप्लास्ट को कोशिका का रसोई घर भी कहते हैं। सोचिए क्यों? अगर माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता तो कोशिका की कार्यप्रणाली में क्या अंतर पड़ता? अंतः सहजीविता के अंतर्गत कोशिका में प्रवेश करने वाले जीवों के विशिष्ट गुण क्या थे? हमने अभी तक यूकैरियोटिक कोशिकाओं का अध्ययन किया है। आइए हम कुछ प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं की विशेषताओं का भी अध्ययन करें।
तो ये तो हमने हरे रंग के वर्णक की बात की। अब आपने ऐसे रंगीन पदार्थों को भी देखा होगा, जैसे आपने टमाटर देखा है, लाल लाल मस्त गोल गोल जो रहते हैं, और बैगन, बैंगन देखा है आपने, वो बैंगनी रंग का होता है। आपने गाजर खाते हो सलाद के लिए और हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी रहती है क्योंकि उसमें विटामिन ए रहता है। तो इसमें जो रंग है वो किसके कारण है? तो इसमें भी कोई ना कोई ऐसा वर्णक पाया जाता है जिसके कारण वो वर्णक जो है वो उसको रंग प्रदान करता है। तो अब हम टोमेटो में बात करें यानी कि टमाटर में बात करें तो जो उसका रेड कलर है वो लाइकोपिन नाम का वर्णक पाया जाता है जिसके कारण वो होता है। अब हम कैरेट की बात करें तो कैरेट में भी क्या है, बीटा कैरोटीन पाया जाता है जो उसको रेड ऑरेंज कलर देता है। और यदि हम ब्रिंजल की बात करते हैं तो इसमें एंथोसाइनिन एक पिगमेंट है वो पाया जाता है जिसके कारण उसका रंग इस तरीके का होता है। और ऐसे आपने रेड रोज़ देखे हैं तो रेड रोज़ का भी जो कलर है वो किसके कारण है, एक है उसमें एंथोसाइनिन रहता है और फ्लेवोनिन्स भी होता है, तो दो पिगमेंट के कारण उसका जो कलर है वो रेड कलर का रहता है। तो ये हमने रंगीन और रंगहीन लवक की बात की।
तो अभी तक हमने पूरी जो भी बात की है वो एक यूकैरियोटिक कोशिका की बात की है। और आपको याद होगा कि ये भी हमने पहले अध्याय में पढ़ा था कि कोशिका जो है वो दो प्रकार की बात की गई है, एक प्रोकैरियोटिक है और एक यूकैरियोटिक है। तो जो भी हमने अभी बात की है, जितने भी कोशिकांगों की बात की, वो सारे कोशिकांग किसमें होंगे? यूकैरियोटिक कोशिका में होंगे। तो इससे पहले जो आई वो प्रोकैरियोटिक कोशिका थी। तो प्रोकैरियोटिक कोशिका की संरचना क्या है, इसके उदाहरण हमने देखे थे। वो बैक्टीरिया है, साइनोबैक्टीरिया, वो इसका उदाहरण है। लेकिन उसके हमने लक्षणों की भी बात की थी कि किसके कारण जो है, यानी केंद्रक झिल्ली की अनुपस्थिति के कारण जो है ये प्रोकैरियोटिक होते हैं और केंद्रक झिल्ली की यदि उपस्थिति है तो वो यूकैरियोटिक हो जाते हैं। तो केवल इस झिल्ली की प्रेजेंस एंड एब्सेंस के कारण ही जो लिविंग वर्ल्ड है उसमें जो है सजीवों को वो दो भागों में बांटा गया था। तो अब हम प्रोकैरियोटिक कोशिका की बात करते हैं। तो प्रोकैरियोटिक कोशिका की जैसे हम बात कर रहे हैं तो हमने सबसे पहले क्या बोला कि इसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन यानी केंद्रक झिल्ली नहीं है, जिसके कारण ही इसको यूकैरियोटिक कोशिका से अलग किया गया। फिर दूसरी बात करें तो इसमें भी जो है ये कोशिका जो है कोशिका झिल्ली से घिरी रहती है और इसके चारों ओर एक कोशिका भित्ति भी होती है, लेकिन इसकी कोशिका भित्ति जो है वो पौधों के कोशिका भित्ति से अलग होती है। कोश-, पौधों की कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है और इनकी जो है वो एक पेप्टाइडोग्लाइकेन कार्बोहाइड्रेट से बनी होती है। अब इसमें प्रोकैरियोटिक में बात करें तो कुछ इसमें जो है कोशिकांग जो यूकैरियोटिक में पाए जाते थे वो इसमें नहीं पाए जाते हैं। जैसे माइटोकॉन्ड्रिया है, आ, हमने यदि प्लास्टिड की बात करें तो प्लास्टिड केवल प्लांट CELL में ही पाया जाता है। तो प्लास्टिड है, लाइसोसोम है, गोल्जी बॉडी है, ये सारे कोशिकांग जो हैं ये यूकैरियोटिक में पाए जाते हैं, प्रोकैरियोटिक में नहीं पाए जाते हैं। अब प्रोकैरियोटिक में नहीं पाए जाते तो इनके वाले काम जो है वो कैसे संपन्न होंगे? तो प्रोकैरियोटिक कोशिका का जो कोशिका द्रव्य है उनमें ये सारे काम जो हैं वो संपन्न होते हैं। और कुछ जो कार्य की बात करें तो जैसे बैक्टीरिया का यदि हम ये पिक्चर देखते हैं तो इसमें एक मीजोसीमा, आप देख रहे हैं कि स्ट्रक्चर जो है ये मीजोसोम कहते हैं। तो इस मीजोसोम के द्वारा भी कुछ कार्य संपन्न किया जाता है और ये श्वसन संबंधी कार्य करता है। तो इस तरीके से प्रोकैरियोटिक कहना चाहिए बहुत सिंपल जीव हैं। बहुत पहले यानी जो लाइफ जब ओरिजिन हुई तो उसमें ये पहले प्रोकैरियोटिक ही आए थे, उसके बाद ही एडवांस यूकैरियोटिक आए। तभी तो हमने बात की ना कि प्रोकैरियोटिक में एनर्जी की एंड फूड सोर्सेज की कमी हो गई होगी, इसलिए जो है माइटोकॉन्ड्रिया एंड प्लास्टिड जो है इसके अंदर में आ गए, मतलब ये साथ में ये एक दूसरे के साथ रहने लगे और एक दूसरे की ज़रूरतों को पूरा करने लगे और बाद में ये माइटोकॉन्ड्रिया प्लास्टिड जो है वो उसी का ही अंग बन गए। तो ये यूकैरियोटिक कोशिका में हुआ। अब इसके यानी जेनेटिक मटेरियल की बात करते हैं, यानी अनुवांशिक पदार्थ भी है इसमें प्रोकैरियोटिक कोशिका में। तो आप जैसे देख रहे हो इसमें चूंकि केंद्रक झिल्ली नहीं है तो ये बिखरा हुआ रहता है और ये आप देख रहे हो वृत्ताकार होता है या ऐसे पूरा स्कैटर्ड फैला हुआ रहता है। और एक और मुख्य बात है इसमें राइबोसोम, राइबोसोम तो यूकैरियोटिक कोशिका में भी होता है लेकिन प्रोकैरियोटिक कोशिका में भी होता है, लेकिन उसके साइज में फ़र्क रहता है। इसमें सेवेंटी एस एस जो है वो एक सेडिमेंटेशन यूनिट है, उसको मेज़र किया गया है, तो उस सेवेंटी एस का रहता है प्रोकैरियोटिक कोशिका में और यूकैरियोटिक कोशिका में जो है एटी एस का होता है। तो राइबोसोम दोनों में ही पाया जाता है लेकिन उसके साइज़ की फ़र्क रहती है। तो इस तरह से यदि हम ये बात कर रहे हैं कि प्रोकैरियोटिक कोशिका की, तो इसके एग्जाम्पल्स भी यदि आपको पूछे जाते हैं कि प्रोकैरियोटिक कोशिका कौन से जीवों में पाई जाएगी, तो उसके एग्जाम्पल्स जो है बैक्टीरिया हैं और साइनोबैक्टीरिया हैं। तो इस तरीके से ये हमने कोशिका की बात की, कोशिका की संरचना की बात की। और एक और प्रश्न की दृष्टि से देखा जाए तो इनमें दोनों में अंतर भी पूछता है कि प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक कोशिका में अंतर क्या है, तो आप बहुत आसानी से दोनों के अंतर को बता सकते हैं। हमने पहला ही अंतर क्या बोला कि प्रोकैरियोटिक में क्या होता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं पाई जाती है, यूकैरियोटिक में क्या होता है, ये पाई जाती है। कुछ कोशिकांगों की बात कर लेते हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया है वो प्रोकैरियोटिक में नहीं है तो वो उसमें यूकैरियोटिक कोशिका में उपस्थित है। यदि हम लाइसोसोम की बात करें या गोल्जी बॉडी की बात करें तो वो आपका प्रोकैरियोटिक में अनुपस्थित है और उसमें वो उपस्थित है। अगर राइबोसोम की बात करें तो इसमें सेवेंटी एस टाइप का है और उसमें एटी एस टाइप का है। तो इस तरीके से बहुत आसानी से आप जो है इन दोनों को अंतर कर सकते हैं और समझ के आधार पर आप बता सकते हैं। और यदि चाहें तो एक और अंतर में एग्जाम्पल जो है आप बता सकते हैं कि इस प्रोकैरियोटिक का एग्जाम्पल जो है बैक्टीरिया साइनोबैक्टीरिया है और उसमें तो आप बहुत सारे कोई भी एग्जाम्पल्स दे सकते हैं, अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लिना आप दे सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि कोशिका थ्योरी की, यानी CELL थ्योरी की। अब जो भी हमने बात की है ये तो CELL की कोशिका के संरचना की बात की। अब सबसे पहले जो है वो सजीव जो बना वो कैसे बना, उसकी थ्योरी किसने दी, उसकी बात करेंगे। तो अब सवाल था कि जीव कैसे बना।
पहले ये माना जाता था कि मिट्टी से, हवा से, पानी से या स्वतः जनन से ही जीव जो है वो बनते हैं। लेकिन कई सालों तक ये इसी खोज में लगे रहे वैज्ञानिक कि आखिर जीव की उत्पत्ति होती कैसी है। तो लगभग 200 साल पहले जो है कुछ वैज्ञानिकों के प्रयास की यदि हम बात करें, जैसे मैथियस जैकब श्लीडन है, थियोडोर श्वान है एंड रुडोल्फ विर्चो, इन्होंने काफ़ी ज़्यादा कोशिका का गहन अध्ययन किया और अध्ययन के दौरान जो है उन्होंने कई सारी बातें सामने रखी कि जीव का शरीर जो है आखिर वो संगठित कैसे होता है। तो जब वो कोशिका का गहन अध्ययन कर रहे थे तभी वो बता पाए कि कोशिका ही जो है वो जीव के शरीर को संगठित करती है, यानी जो जीव का जो शरीर है वो कोशिका से ही बनता है। तो इस तरीके से श्लीडेन, श्वान एंड रुडोल्फ विर्चो के प्रयासों से एक महत्वपूर्ण सिद्धांत बना जिसको कोशिका सिद्धांत कहते हैं। और ये कोशिका सिद्धांत की यदि मुख्य बातें कहें करें तो वो क्या-क्या हैं इसको हम देखते हैं। और ये भी एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन होता है जो ये आता है, और साथ में ये भी आता है कि इसको किसने दिया था, यानी कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन जो है किस वैज्ञानिक ने दिया। तो हम दो की बात तो करते हैं, लेकिन साथ में एक और वैज्ञानिक भी इसमें शामिल थे जो थे रुडोल्फ विर्चो। तो अब कौन-कौन सी मुख्य बातें हैं उसको हम देखते हैं। तो पहला जो बात है वो सभी सजीव जो है कोशिकाओं के समूह और अंतःकोशिकीय पदार्थ से बने होते हैं। दूसरी बात करते हैं हम, तो कोशिका जो है वो जीव की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है। इसकी बात हमने पहले भी कर लिया था। तीसरी बात जो है वो सभी कोशिकाएं पहले से उपस्थित कोशिकाओं से ही पैदा होती हैं। तो ये तीन बातों का यदि सार या सारांश के रूप में यदि हम समझें तो हम क्या आ, मतलब उन वैज्ञानिकों ने जो नियम दिया या जो सिद्धांत दिया, सिद्धांत का प्रतिपादन किया, तो तीन बातें महत्वपूर्ण थी। जो जीव का जो कोशिकाएं और कोशिकाओं से जो आ, हमने कोशिकाओं की बात की उससे बना होता है। फिर दूसरी बात की कि कोशिका जो है संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है, क्योंकि हमने जैसे पहले बात की थी कि जो भी यानी शरीर है, जिसका भी सजीवों का शरीर है वो कोशिका से बना हुआ है।
फिर कार्य कहाँ हो रहा है, चाहे वो पाचन का हो, श्वसन का हो, उत्सर्जन का हो, परिवहन का हो, या और भी जो भी सजीवों में जैविक प्रक्रियाएँ हो रही हैं वो पर्टिकुलर कहा जाए, यानी बेसिक रूप से कहा जाए तो वो कोशिका में ही संपन्न हो रही है। तो इसलिए कोशिका जो है वो संरचनात्मक इकाई तो है ही, साथ में कार्यात्मक इकाई भी है, क्योंकि वो काम भी वही संपन्न हो रहा है। और तीसरी बात जो है, कोशिका से ही जो है दूसरी कोशिका बनती है, क्योंकि रुडोल्फ विर्चो जब अध्ययन कर रहे थे तब उन्होंने देखा था कि कोशिकाएँ जो है वो विभाजित होती हैं और नई कोशिकाएँ बनती हैं। तो इस तरीके से इस CELL थ्योरी का प्रतिपादन किया गया। अब हम एक और महत्वपूर्ण बात पर हम विचार करते हैं कि हमने हमेशा जो है वो कोशिका को माइक्रोस्कोप के अंदर में ही देखते हैं। कुछ एक एक आध एग्जाम्पल यदि छोड़ दिया जाए, जैसे हमने पहले नींबू की बात की थी, लेमन संतरे की बात की थी, उसका जो रसदार रेशा होता है वो भी एक कोशिका है। ये एक आध एग्जाम्पल के अलावा यदि हम बात करें तो कोशिकाएँ हमेशा क्या होती हैं, छोटी होती हैं, बड़ी क्यों नहीं होती? क्या हम इस पर विचार करते हैं कभी? इसको भी हमें समझना जरूरी है। तो चूंकि जो भी पदार्थों का जो आवागमन होता है, पदार्थ कौन से हो सकते हैं? पोषक पदार्थ हैं, उत्सर्जी पदार्थ हैं, गैसें हैं, हार्मोन्स हैं, एंजाइम्स हैं, ऐसे महत्वपूर्ण पदार्थ जो हैं वो जब एक कोशिका से दूसरी कोशिका में गमन करेंगे तो अगर मान के चलिए कि कोशिका बड़ी हो, जैसे यदि हम यहाँ पर एक बात करते हैं कि एक कोशिका बड़ी साइज की है और दूसरी कोशिका छोटी साइज की है, तो दो तीन, आप जानते हो कोशिकाएं जो है वो समूह बनाती हैं और समूह जो है वो वो टिश्यू कहलाता है और टिश्यू वही अंग कहलाता है। तो क्योंकि ये यहाँ पर समूह में हैं कोशिकाएं, तो यदि हम चार पांच यदि कोशिकाएं यदि इकट्ठे बना रहे हैं और बड़ी साइज की बना रहे हैं और दूसरी बना रहे हैं छोटी साइज की, तो इसमें जो हमने रेडियस की यदि बात करें तो एक कोशिका से दूसरी कोशिका तक पहुंचने में किसी भी पदार्थ को क्या लगेगा, ऊर्जा भी लगेगी और समय भी लगेगा। तो ये पदार्थ वहाँ तक पहुँचने में क्या लगेगा, समय लग जाएगा। और यदि ये छोटी साइज की रहेंगी तो जल्दी से, बहुत शीघ्रता से एक कोशिका से दूसरी कोशिका में ये ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो हर एक कोशिका को जो पोषक पदार्थ चाहिए, जो महत्वपूर्ण पदार्थ हैं, हार्मोन्स हैं, एंजाइम्स हैं, गैसेस हैं, ऑक्सीजन वगैरह है, वो चाहिए। तो जल्दी से जल्दी पहुंचने के लिए, यानी जिसमें ऊर्जा भी कम खपत हो और समय भी कम लगे, तो इसलिए जो है ये कोशिकाएं अक्सर छोटी होती हैं, बहुत ही छोटी होती हैं, माइक्रोस्कोपिक होती हैं, और इसको हम लोग एक गणित के जरिए समझते हैं।
6.9 कोशिकाएँ अक्सर छोटी होती हैं, बड़ी नहीं, क्यों?
Why are cells usually small? कोशिकाओं का आकार अक्सर इतना छोटा होता है कि बिना किसी आवर्धक उपकरण की मदद से इन्हें देख पाना संभव नहीं है। क्या आपने कभी सोचा है कि कोशिकाओं का आकार इतना छोटा क्यों होता है? अगर कोशिकाएँ बड़ी होती तो क्या होता? आकार छोटा होने से कोशिकाओं को क्या-क्या लाभ होते हैं? हमने पढ़ा कि कोशिकाओं में विभिन्न पदार्थों जैसे पोषक पदार्थ, उत्सर्जी पदार्थ, विभिन्न गैसों आदि का आवागमन होता है। यह आवागमन कोशिका झिल्ली के सतही क्षेत्र से होता है। विभिन्न पदार्थों का आवागमन कम दूरी कम समय में होता है तो ऊर्जा भी कम खर्च होती है। यह तभी संभव है जब कोशिका का आकार छोटा हो। आइए इसे गणितीय रूप में समझने का प्रयास करें। यदि कोशिका गोल हो तो कोशिका का व्यास बढ़ाने से उसके सतही क्षेत्रफल में वर्गात्मक गुणक वृद्धि होती है तथा आयतन में घनात्मक गुणक वृद्धि होती है। सारणी अनुसार क्षेत्रफल एवं आयतन के अनुपात का संबंध। सारणी के आधार पर इन सवालों के उत्तर दें। यदि कोशिका का व्यास बढ़ रहा है तो कोशिका के आयतन एवं सतही क्षेत्रफल में क्या परिवर्तन हो रहा है? क्या सतही क्षेत्रफल एवं आयतन के अनुपात का कोशिका के व्यास से कोई संबंध है? यदि कोशिका का सतही क्षेत्रफल अधिक होगा तो बाहरी वातावरण में उपस्थित पदार्थों के कोशिका से संपर्क की मात्रा भी बढ़ जाएगी। कोशिका का आयतन बढ़ जाने पर जैविक क्रियाओं को संपन्न करने के लिए अधिक मात्रा में पोषक पदार्थों की आवश्यकता होगी। हमने पढ़ा भी है कि आकार में वृद्धि होने से आयतन की तुलना में सतही क्षेत्रफल में कम वृद्धि होती है। ऐसी स्थिति में कोशिका में पदार्थों के अंतर्ग्रहण की मांग सतह द्वारा पूरी नहीं हो पाएगी, वह जैविक क्रियाओं की गति धीमी हो जाएगी। इस प्रकार का संबंध विभिन्न आकृति की कोशिकाओं में भी देखा जा सकता है। आपने कुछ बड़ी कोशिकाओं जैसे पंछियों के अंडे का योक वाला भाग, मछली के अंडे की कोशिकाओं को देखा होगा। ये कोशिकाएँ अपनी परिपक्व अवस्था को प्राप्त कर चुकी होती हैं। इस अवस्था में इनकी जैविक क्रियाएँ भी धीमी पड़ जाती हैं। अब आप समझ गए होंगे कि आकार में बड़ी होने के बावजूद ये कोशिकाएँ किस प्रकार जीवित रह जाती हैं। 6.1.0 क्या कोशिकाएँ चपटी ही होती हैं? Are cells flat?
सामान्यतः जब हम कोशिका को सूक्ष्मदर्शी से देखते हैं तो इसकी संरचना चपटी या द्विआयामी प्रतीत होती है। वास्तव में कोशिका की लंबाई, चौड़ाई तथा मोटाई होती है, अर्थात यह त्रिआयामी होती है। इसकी लंबाई और चौड़ाई हम आसानी से देख सकते हैं, पर मोटाई नहीं। इसलिए हमें ऐसा प्रतीत होता है कि कोशिका चपटी होती है। कुछ ऐसे उदाहरण हैं जिससे हम कोशिका की मोटाई का अध्ययन कर सकते हैं, जैसे अंडे एवं संतरे की कोशिका से भी हम कोशिका की लंबाई, चौड़ाई एवं मोटाई का आभास प्राप्त कर सकते हैं।
अब हम एक और बात करते हैं कि कोशिकाएँ जो हमने जब हम माइक्रोस्कोप में देखते हैं तो वो द्विआयामी होती हैं, यानी टू डायमेंशनल होती हैं, यानी उसकी एक लंबाई दिखेगी, एक चौड़ाई दिखेगी, लेकिन उसकी मोटाई नहीं दिख पाती है। तो एक्चुअली यानी जो कोशिका की बात करें वो चपटी नहीं होती है, उसमें मोटाई भी होती है। जैसे हम संतरे के यदि एक रेशे की बात करते हैं तो हमको उसकी लंबाई भी दिखेगी, चौड़ाई भी दिखेगी, उसकी मोटाई भी दिखेगी। तो कोशिका जो है वो त्रिआयामी रहती है, यानी थ्री डायमेंशनल होती है। तो बच्चों इस तरीके से हमने ये कोशिका जो जीवन की इकाई है, संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई है, इसके हमने बहुत सारी गतिविधियों को देखा और कोशिका के कोशिकांगों की बात की, संरचना की बात की, कार्यों की बात की और फिर हमने कोशिका सिद्धांत की बात की और भी बहुत सारे छोटे-छोटे पॉइंट्स थे जिस पर हमने चर्चा की। तो इस तरीके से ये कोशिका जो है बहुत महत्वपूर्ण अध्याय है, बहुत सारे इसके जो क्वेश्चंस आते हैं और यदि हमने इसको अच्छे से समझ लिया कि कोशिका क्या है, क्यों इसे संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई कहते हैं, तो आप इस वीडियो के ज़रिए बहुत अच्छे से समझ गए होंगे।